ये आज तक रेडियो है सड़क तूट चुकी है और महां से धीरे-धीरे से पानी निकल रहा है लेकिन अचानक होता ये है कि ये जो पानी का बहाव है बहुत तेज हो जाता है और ये फवारे में तब्दील हो जाता है बहुत उचा फवारा बन जाता है और आस पास से कई गाड़िया निकलती हुए दिख रही है अब इस वीडियो को शेयर करते हुए कुछ लोगों का ये कहना है कि ये वीडियो जो है आगरा लखनो एक्सप्रेस वे का है यानि कि यूपी का है और भी कई लोगों ने इस वीडियो को इसी दावे के साथ शेयर किया है कुछ लोग ये भी कह रहे हैं कि ये जो वीडियो है ये मोदी जी का जो विकास मॉडल है जो कथित विकास मॉडल है इसे देखाता है कि देखिए कैसे जो है सडक फार विकास हो रहा है और जो सडक है वो धस चुकी है और तूट चुकी हो और वहाँ से कैसे पानी का फवारा बन गया है एक व्यक्ती ने इस वीडियो को शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा है ये मोदी जी का विकास मॉडल है या किसी भूत प्रेत का काम अब दरसल ये वीडियो वाइरल इसलिए हो रहा है कि आपने भी हाल फिलाल में देखा होगा कि मौनसून आने के बाद से देश की कई हिस्सों से सडक तूटने या धसने की खबरे आ रही है अब इन में से बीजेपी, शासित, राज ये उत्तरप्रदेश और गुजराद भी हैं यूपी में तो आयोध्या में जो हाल फिलाल में ही कुछ महीनों पहले ही जो नया रामपत बनाया गया था उधर से खबरे आई कि कई जगे वहां की सडक धस गई जिसको लेकर सरकार की काफी किरकरी हुई अब वहीं गुजराद से भी हाल फिलाल में एक वीडियो आया था जिसमें एमदाबाद में भी एक सडक धसी हुए एक बड़ा गढधा बनते हुए दिखाई दिया अब इसी के मदने रज़र सोशल मीडिया पर ये जो वीडियो वाइरल हो रहा है और इसे किसी बीजेपी शाषित राज जी का बताया जा रहा है और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि ये उत्तर प्रदेश का है आगरा के एक्सप्रेस वे का है तो चलिए जानते हैं इस वीडियो के सच्चाई क्या वाकई ये वीडियो बीजेपी शाषित राज या उत्तर प्रदेश का है चलिए समझते हैं तो जब हमने इस वीडियो के की फ्रेम्स को रिवर्स सर्च किया तो हमें एक यूट्यूब चैनल मिला जहां इसे इस वीडियो को 26 फरवरी 2024 को केरेल की कोजी कोट का बता कर शेयर किया गया था यहां साथ में ये भी बताया गया था कि ये जो वीडियो है ये कोजी कोट के कुन मंगलम इलाके का है इसके बाद जब हमने कुछ keywords की मदद से search किया तो हमें Malayalam भाशा की कई news reports मिली जिनमें इस वीडियो को कोजी कोट का ही बताया गया है एक media संस्ता है केरल की media one इसने अपनी 25 फरवरी 2024 की video report में बताया गया है कि ये जो घटना है ये कोजी कोट में एक national highway पर हुई थी जिसके नीचे से जा रही पानी की एक pipeline फटने से पानी उपर आ गया था अब ये जो pipeline थी ये केरल का एक वहां का एक बहुत बड़ा जल प्रोजेक्ट है जल Mission है ये उसी का हिस्सा थी और इस जल Mission के लिए मैं आपको इसली बता रहा हूँ कि ये जो पानी की pipeline फटी थी इसके लिए ये एक जल Mission का हिस्सा थी और इसके लिए यह जापान के एक बैंक था उस समय सालों पहले एक बैंक ने इस में जो है वित्तिय मदद की थी इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए इस बैंक ने कुछ पैसे दिये थे अब कोजी कोट के वाइनाट की तरफ जा रहा है इस हाईवे पर पाइपलाइन तूटने से जाम लग गया था और खबरों के अनुसर बताया ये भी गया था कि काफी देर तक जो भी जल विबाक के लोग थे जने इस पाइपलाइन को ठीक करना था वो यहाँ पर नहीं आया गया है कि ये जो वीडियो है ये केरल का है कोजी कोट का है और साथ ही हाल फिलाल का वीडियो नहीं है ये फरवरी 1224 का वीडियो है जिसे गलत दावे के साथ शेयर करके कहा जा रहा है कि ये उत्तरप्रदेश का है या फिर आगरा लखनों एक्सप्रिस वे का है अगर आपको भी सोशल मीडिया पर ऐसे ही कोई तस्वीर क्या कोई वीडियो मिलता है जिसके साथ जो भी दावा किया जा रहा है जो भी कैप्शन लिखा जा रहा है अगर आपको उस दावे की सच्चा ही जानना है तो हमारा एक वाटसाप नमबर है आप इसे नोट कर सकते हैं नमब गुगल भी मत चलाइए बस आज तक रेडियो पर ग्यान ध्यान लगाईए हर वेंस्टे से संडे रोज लगेगी क्लास अपल पॉडकास्ट, विंक म्यूजिक, स्पॉटिफाई, जियो सावन और गूगल पॉडकास्ट